बताई जण साब कौन सर्टोक आज चुना है आपने बिल्कुल एक बैतरीन कंपनी है डायमाइन्स और केमिकल्स लिमिटेड और यह कंपनी मेरे जितने भी पैरामिटर्स है वह फंडामेंटल्स हो टेक्निकल्स हो तो फंडामेंटल्स पे बहुत जबर्दस चल रहे थी कई मह अच्छी है और यह भी बहुत अच्छी यह तो जरूरत से ज्यादा अच्छी है कई बार मुझे ऐसा लगता है कि चौदा पंद्रे के पी मल्टिपल पे है जीरो डेट कंपनी है और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्रोइड इस सिक्स्टी वन परसें रिटर्न ऑन इक्विट से जानता हूं जब मैं नाइंटी सब्सक्राइब करता था तो मेरा एक बैच मेट इसमें एक रिसर्च का प्रोजेक्ट किया था जब भी फिनेंशल मैनेजर में होता तो एक स्टॉप के ऊपर आपको एक्विटी रिसर्च करनी पड़ती है तब यह बहुत छोटी सी कंपनी हुआ करती थी और बहत्रीन फंडामेंटल्स के बाद अब इसकी देखिए खास बात यह यह पाइनियर एक इथाईल माइंस बोलके प्रोड़क्ट है जिसका यह माननी जीए पाइनियर इंडिया में और कई सारे प्रोड़क्ट से जिसके यह मैंनों पाइनियर सब्सक्राइ इंडिया लाने वाली यह कंपनी है एक छोटी कंपनी देखिए तीन सो चौतर करोड की कंपनी केमिकल्स में ऐसी टाइप की कंपनी आ रही हमने देखा कैसे मैंने काफी सारे कंपनी पहले भी बताए और उस सब के सब जोड से चल रहे है और सबसे इंपोर्टेंटली मुझे जो इसके नंबर्स आ रहे हैं और बहुत ही बहतरी ना रहे है पिछले चार-फास क्वार्टर से तो एक्स्टार्णरी अच्छे नंबर्स आ रहे इस कंपनी के और मुझे ऐसा लगता है कि इस कंपनी में बिलकुल इन लेवल्स पे निवेश रहे एक छोटी एक्विटी वा 76 से कारियर रद है तो जीरो डेट कंपनी डिविडेंट पेंग कंपनी पुरानी कंपनी और ऐसे रिटर नंबर्स देने वाली कंपनी में मुझे काफी कॉंफिटेंस आ रहा है और मुझे लगता 470 से 490 तक के टार्गेट के लिए इस टॉप को लिया जाए और 6-9 मेने की अ झाना है फोकस ये जेन साब के तरफ से आपके लिए एक बहतरीन स्टोक लेए